Hello my dear children, how are you all? I hope you all are good. तो आज हम EVS class third का chapter number nine water a wonderful liquid पढ़ेंगे। ओके, water, water जैसा कि आपको पता है, water का मतलब है पानी, और वंडरफुल लिक्विड, पानी एक बहुत ही वंडरफुल लिक्विड है। लिक्विड यानी कि तरल पदार्थ है। ओके, तो water हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में हम इसी के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ओके, तो हम इसमें क्या पढ़ेंगे पहले हम ये जान लेते हैं। The different sources and forms of water, the difference between the process of evaporation and condensation, understand the changing forms of water in nature यानी कि water cycle, हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। पहले तो आप ये जान लो कि आप पहले खुद से क्वेश्चन करो। आप सोचो कि अगर आप सुबह सुबह उठते हो और मॉर्निंग में आपको सबसे पहले आप क्या करते हो मॉर्निंग में, ओके? और दूसरा है कि क्या आपको what are the things required for survival, आपको किस चीज़ की ज़रूरत होती है सर्वाइव करने के लिए यानी कि ज़िंदगी जीने के लिए, और बहुत ही रिक्वायर्ड जो कि बहुत ज़रूरी है। ओके, तो पहले का आंसर आपको खुद से चूज़ करना है कि आप क्या करते हो, और दूसरे का भी खुद से, लेकिन इसी चैप्टर में है तो मैं आपको बता देती हूँ। यानी कि water, water एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारी लाइफ का। ओके, तो हम पढ़ते हैं आगे। अ वंडरफुल लिक्विड यानी कि water एक वंडरफुल लिक्विड है। हमारा जो अर्थ है वो एक ब्लू प्लेनेट है। वो जब आप आसमान से देखोगे अपने अर्थ को तो वो एक ब्लू प्लैनेट की तरह ब्लू कलर में दिखता है। ओके, क्योंकि ये ब्लू कलर में क्यों दिखता है? क्योंकि जो हमारा अर्थ है वो 72% जो है, three fourth surface of earth is covered with water. 72% हमारा अर्थ water से बना हुआ है और water ब्लू कलर का दिखता है, जिसकी वजह से हमारा अर्थ ब्लू प्लैनेट के नाम से भी जाना जाता है। Water is, water is essential not only for everyday activities but also for the existence of life. Okay, हमारा, हमारा जो वो, अ, हमारी लाइफ के लिए जो water है वो बहुत केवल ज़रूरी ही नहीं है हमारी डेली की activities के लिए, बल्कि बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारी लाइफ का। ओके, और हमारा दिन जो होता है वो water से ही शुरू होता है। हम सुबह उठते हैं तो सबसे पहले फ्रेश होते हैं, ब्रश करते हैं, नहाते हैं, तो इसका मतलब हमें सुबह सुबह उठते ही हमें सबसे पहले water की नीड होती है। तो हमारा जो अर्थ है वो 72% water से मिलके बना है, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो।
ये अर्थ है और ये ब्लू कलर का जो पार्ट है, ये सारा पार्ट जो है ये वाटर है। ओके, और आपको बगल में एक और पिक्चर्स दी गई है जिसमें आपका है एक ह्यूमन बॉडी। ह्यूमन बॉडी भी आपका जो वो seventy percent, seventy two percent जो है वो वाटर से मिलके बना होता है। ओके, तो आगे हम पढ़ेंगे सोर्सेस ऑफ वाटर, यानी कि वाटर के सोर्स क्या-क्या हैं, वाटर हमें कहाँ से मिलता है, वो कहाँ से आता है। तो वाटर एक लिक्विड फॉर्म में होता है जैसे कि आपको पता है, और ये थ्री स्टेट्स में मैटर, इसका जो हम इसको थ्री स्टेट में दे, देख सकते हैं, तीन तरह की फॉर्म में इसको हम देख सकते हैं। वाटर को हम थ्री फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे कि पहला हो गया आपका सॉलिड फॉर्म, लिक्विड फॉर्म और गैस फॉर्म। वाटर तीनों फॉर्म में दिखता है। ओके, एक तो सॉलिड होता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। तो लिक्विड तो आपको पता है नॉर्मल वाटर जो होता है जो हम पीते हैं। ओके, और सॉलिड फॉर्म में क्या होता है, A large amount of water is, uh, is present in the form of ice caps on mountains and glaciers. Okay, आप माउंटेन्स पे देखे होंगे ग्लेशियर्स जो आपका लेह, लद्दाख, इन सारी चीज़ों जो बहुत ही हाई, अ, अ, पिक पे है, वहाँ पे क्या होता है, बर्फ़ जम जाती है। तो वो बर्फ़ आती कहाँ से, वो आइस कहाँ से होता, होता है, वो माउंटेन्स पे जो आइस आता है वो वाटर से ही होता है। ओके, वो वाटर जो है वो जम जाता है और वो आइस में कन्वर्ट हो जाता है। तो आइस जो है वो वाटर का सॉलिड फॉर्म होता है। ओके, नेक्स्ट आपका है, और ये आइस कैप्स जो होते हैं ये ग्लेशियर से जब मेल्ट होते हैं, और ये मेल्ट कैसे होते हैं, जब सन की लाइट पड़ती है, जब सन का हीट पड़ता है तो उसकी रेज में हीट होता है, सन में हीट होता है, तो हीट से वो मेल्ट हो जाते हैं और वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। ओके, तो ये कन्वर्ट होकर के रिवर, ओशियन, इन सारी चीज़ों में कन्वर्ट होते हैं, तो ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो इसको हम लिक्विड यानी कि वाटर बोलते हैं। तो the air also contains water in the form of water vapour. अभी एयर में भी कन्वर्ट होता है, वो कैसे होता है वाटर, आप देखोगे रिवर जब बहुत तेज़ धूप होती है तो रिवर पे, अ, धूप, अ, लगता है समर के मौसम में, और वो रिवर या फिर आपका पॉन्ड हो गया, ये सूख जाता है, वहाँ से पानी जो है वो कम हो जाता है या फिर ख़त्म हो जाता है। तो वो पानी जाता कहाँ है, वो वेपर फॉर्म में हो जाता है। वेपर का मतलब होता है भाप, वो भाप गैस बन के वो ऊपर चला जाता है, तो उससे हम वाटर वेपर भी बोलते हैं। और ये आपका होता है थर्ड, यानी कि थर्ड फॉर्म गैस फॉर्म होता है वाटर का। ओके, तो तीन फॉर्म हो गया, पहला सॉलिड जो कि आइस, लिक्विड वाटर और गैस फॉर्म यानी कि वाटर वेपर। ओके, आगे हम देखते हैं आपकी एक्टिविटी है इसमें एक, आपको क्या करना है, आपको कुछ आइस क्यूब्स लेने हैं और उसको एक आइस क्यूब लेना है और आपको उसको देखना है कि वो मेल्ट कैसे होता है। They will slowly melt and change into water. आप देखोगे कि वो धीरे धीरे मेल्ट होता है। ओके, आप उसको रखोगे तो धीरे धीरे वो मेल्ट होगा। और heat some water in the presence of an adult. Okay, तो ये जब आप इसको जब हीट करोगे तो आप इसको किसी मतलब अगर वाटर को आपको हीट करना है तो आप किसी एडल्ट के प्रेजेंस में करोगे। आपको ये एक्टिविटी करनी है तो कोई आपके आसपास एडल्ट होगा तभी आप करोगे। तो उसको आप क्या करोगे, गैस पे वाटर को एक, एक आपको, अ, अ, कोई, अ, पॉट लेनी है जिसमें आपको वाटर को रखना है और उसको गैस पे रख के गर्म करना है, बॉयल करना है। तो आप देखोगे कि वाटर जो है वो वेपर बन के ऊपर की तरफ उड़ता है। ओके, स्टीम में कन्वर्ट होता है, तो वो होता है वाटर वेपर, यानी कि वो गैस फॉर्म होता है। ओके, जब वाटर मेल्ट होता है तो वो लिक्विड फॉर्म यानी कि वाटर में कन्वर्ट होता है। और दूसरा आपका ये आइस फॉर्म जो सॉलिड फॉर्म जैसे मैंने आपको बताया, और ये गैस फॉर्म आप इस पिक्चर में देख रहे हो, liquid form, solid form and gas form. Okay, next आपका है कि इस प्रोसेस को आप क्या बोलोगे। अगर ये प्रोसेस आप करते हो तो इस प्रोसेस को क्या बोलोगे। The process by which water changes into, uh, changes to water vapour on heating is called evaporation. Okay, अगर आप इस, उम, वाटर को वाटर वेपर में हीट करके कन्वर्ट करते हो तो ये होता है आपका evaporation. ओके, यानी कि ये आपका प्रोसेस evaporation कहलाता है। जब वाटर कन्वर्ट होकर के किसमें, किसमें कन्वर्ट होता है, वाटर वेपर में कन्वर्ट होता है। वाटर वाटर वेपर में कन्वर्ट होता है तो उस प्रोसेस को हम evaporation कहते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं the process by which water vapour changes into liquid water on cooling is called condensation. Okay, अगर वाटर वेपर जो है वो चेंज होकर के लिक्विड यानी कि वाटर में कन्वर्ट होता है कूल होकर के, तो वो क्या कहलाता है, condensation कहलाता है। ओके, आपने देखा होगा कि जब हम कोई अगर पानी को आप गर्म करोगे तो उसके ऊपर अगर आप कैप रख दोगे तो कैप जब, अ, आप कैप को हटाओगे थोड़े टाइम के बाद तो आप देखोगे कैप पे छोटे-छोटे पॉइंट्स बन जाते हैं। ओके, तो वो जो होता है वो कन्वर्ट होकर के वाटर वेपर जो होता है जब वो कोल्ड हो जाता है तो कन्वर्ट होकर के फिर वो वाटर में कन्वर्ट हो जाता है, वाटर वेपर। ओके, आप दूसरा प्रोसेस भी देख सकते हो, जब आप फ्रिज से वाटर बॉटल को निकालते हो और उसको बाहर रखते हो तो जो वाटर जो एयर, अ, उस पर लगता है तो उससे उस पर ब-, अ, कुछ उसके ऊपर जो होता है वो लिक्विड फॉर्म में पानी जो है वो ऐसे निकलने लगता है। तो ये भी आपका एक condensation ही कहलाता है कि ये आपका कूल बहुत होता है और उसमें जब आपका बाहर का एटमॉस्फेयर आता है तो वो क्या कहते हैं, कन्वर्ट हो जाता है वाटर में। तो ये आपका होता है condensation. तो इसमें आप देख रहे हो आगे का जो काम है एक्टिविटी नंबर टू आपका वही है जो मैंने अभी आपको बताया है। आपको चिल्ड वाटर लेना है जो कि रेफ्रिजरेटर से निकालना है और आप इसको टेबल के सरफेस पे रखना है कुछ टाइम के लिए। फिर आपको क्या देखोगे कि a pool of water is seen on the table. उस टेबल पे कुछ वाटर जो है आपको दिखेगा और क्या होगा इससे, where did this water come from, ये वाटर कहाँ से आता है। Is the bottle leaking, क्या बॉटल लीक करता है? नहीं, बॉटल लीक नहीं करता है। इसको आपको खुद से डिस्कस करना है, लेकिन हम इसके बारे में जानते हैं बॉटल लीक नहीं करता है। ये क्यों होता है? ये होता है आपका condensation की वजह से। ओके, आपका थर्ड एक्टिविटी है breathe out on window pane pane. Okay, अभी अगर आप विंडो पे जा कर के ब्रीद आउट करते हो, जो कोई ग्लास फॉर्म होता है, तो आप देखते हो कि क्या होता है वहाँ पे। वहाँ पे बहुत सारे ड्रॉप्स बन जाते हैं, ऐसे बिल्कुल धुंधला धुंधला सा हो जाता है वहाँ का सरफेस। आप अगर गाड़ी में भी बैठते हो तो गाड़ी का जो विंडो होता है, अगर वहाँ पे अपने माउथ को खोलते हो, ब्रीद लेते हो, तो उसमें ब्रीद आउट करते हो तो क्या होता है, कुछ उस ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं वहाँ पे। और अगर आप वहाँ पे कुछ राइट करते हो तो वो ईज़िली ड्रॉ हो जाता है। ओके, तो ये भी आपका आपके माउथ से जो वाटर वाटर वेपर के रूप में निकलता है वही होता है। ओके, तो from where does this water appear, आपको ये वाटर कैसे दिखता है ये आपको डिस्कस करना है खुद से। तो ये चीज़ें आपको दो चीज़ें करनी है जो कि आपका evaporation एंड condensation से ही रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट आपका है water cycle. What is water cycle? Water water cycle के बारे में पढ़ेंगे। वाटर का मतलब पानी, साइकिल यानी कि सर्कल, आप सर्कल बोल सकते हो इसको। साइकिल करना यानी कि सर्कल, आप इसको सर्कल से भी बोल सकते हो। तो हम इसको water cycle यानी कि जल चक्र, इसको हिंदी में जल चक्र बोलते हैं, लेकिन water cycle के बारे में हम पढ़ेंगे। Okay, in nature to water keep changing in its form. Okay, इसमें क्या होता है, ये नेचर जो है हमारा बहुत ही एक वंडरफुल थिंग है, आप इसको अमेजिंग भी नहीं कर सकते। ये बहुत ही मतलब भगवान ने इसे ऐसे बनाया है कि सारी चीज़ें अपने आप कन्वर्ट होती रहती हैं और अपने आप से ही यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें नेचर से हमें मिलती हैं। बहुत ही वंडरफुल है ये नेचर हमारा, तो हम यहाँ से बहुत कुछ सीख भी सकते हैं। ओके, तो ये water cycle जो है ये एक नेचर का ही एक एक्टिविटी है। आप इसको आगे पढ़ोगे कि ये होता कैसे है। इसमें क्या होता है, वाटर कीप्स चेंज होता रहता है। वाटर हमेशा अपने जो उसका वो है, उसका फॉर्म है उसको चेंज करता है और वो रिसाइकल होता है, यानी कि वापस से वो, वो किसी फॉर्म में चेंज होता है, फिर वहाँ से वो कन्वर्ट होकर के फिर वापस हमारे पास आ जाता है। तो इस प्रोसेस को हम आगे देखते हैं ये होता कैसे है। आप इस पिक्चर में देख रहे हो, ये पिक्चर आपको कुछ दिख रहा है? पिक्चर में आपको पहले क्या हो रहा है, यहाँ पे बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा। ओके, पहले तो आप यहाँ से देखो, सबसे पहले यहाँ पे क्या हो रहा है, सी यानी कि समुद्र, ये समुद्र है। समुद्र से क्या हो रहा है, समुद्र से जो पानी है सनलाइट लग रहा है इसके ऊपर, समुद्र के ऊपर। ओके, तो ये पानी जो है ये वेपर बन रहा है, वेपर बन के कहाँ जा रहा है, ऊपर जा रहा है। ओके, और ऊपर जाके क्या बन गया है, क्लाउड बन गया है। ओके, और क्लाउड जो है ये क्लाउड बाद में जब बहुत सारा क्लाउड हो गया है तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया, ये रेन में कन्वर्ट हो गया है। ओके, और रेन हो करके फिर ये वापस कहाँ आ गया, वहीं पे आ गया, माउंटेन से होते होते सारा सी रिवर ये वहीं पर पहुँच गया। तो यानी कि ये वाटर फॉर्म से ही कन्वर्ट हुआ और ये आ करके फिर वाटर में कन्वर्ट हो गया। वाटर फॉर्म से वाटर वेपर में, वाटर वेपर से क्लाउड बन गया, क्लाउड से फिर रेन में, फिर वाटर में कन्वर्ट हुआ और फिर ये वापस कहाँ पे आ गया, ये माउंटेन पे जो है आप देख रहे हो माउंटेन पे ये आइस भी बन जाता है माउंटेन पे, जैसे आपने पढ़ा था। और फिर बाद में जब सन हीट होता है तो ये मेल्ट होकर के फिर ये रिवर, ओशियन, सी इन सारी चीज़ों में चला जाता है। तो ये आपका हो गया एक water cycle. ओके, इसको आप एक सर्कल के रूप में देख सकते हो, इसको आप water cycle बोलते हैं, आप इसको water cycle बोल सकते हो। ओके, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे इसी के बारे में दिया हुआ है सारा कि जब सन हीट जो है वो पॉन्ड्स, लेक, सीज, ओशियन कहीं पे भी जहाँ पे पानी इकट्ठा होता है वहाँ पड़ता है तो वो इवेपोरेट होकर के वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है और ये स्काई में जाता है और वहाँ पे क्लाउड में कन्वर्ट हो जाता है कूल। और जब ये बहुत ज़्यादा कूल हवा चलती है तो ये ठंडा होता है, फिर ये ड्रॉप्स बन के फिर वाटर के फॉर्म में बारिश होती है और ये वापस से रेनफॉल के रूप में नीचे आ जाता है। और ये कहा जाता है जब बहुत ज़्यादा बारिश, ठंडा मौसम होता है तो ये आइस में कन्वर्ट हो जाता है और जब हीट होता है तो फिर ये वाटर में कन्वर्ट हो जाता है, फिर ये आ जाता है, फिर वापस से ज़मीन पे आ जाता है, रिवर में, सी में, ओशन में फिर से चला जाता है। तो इस प्रोसेस को हम water cycle बोलते हैं। ओके, तो आपको एक एक्टिविटी करनी है इसमें, rain gauge and its use. Okay, आपको क्या करना है, पहले तो आपको मेजर करना है रेनफॉल्स को, डेली डेली आपको एवरी डे मेजर करना है कि कितनी रेनफॉल हो रही है। ओके, और आपको कुछ मटेरियल्स यूज करने हैं जैसे कि बॉटल, प्लास्टिक, फ्यूनल, आपका स्केल हो गया, ये सारी चीज़ें लेनी है आपको। और फिर क्या करना है आपको, फ्यूनल जो है उसमें फ्यूनल को एक बॉटल में रखना है और place it is an open space away from building and trees. इसको आपको बिल्डिंग और ट्रीज से दूर रखना है, ओपन स्पेस में रखना है। फिर आप ऑब्जर्व करोगे कि जब रेन होता है तो क्या होगा, कलेक्ट इन द बॉटल, तो रेन वाटर जो होगा वो बॉटल में कलेक्ट हो जाएगा। और फिर क्या होगा, measure its height with the scale once every day at the same time. आपको डेली डेली मेजर करना है स्केल से इसकी हाइट को और सेम टाइम पे मेजर करना है और डेली मेजर करना है। ओके, फिर आप देखोगे कि जो the level of water increases every day, तो जो वाटर का लेवल होगा वो डेली डेली इंक्रीज होता रहता है उसमें। ओके, ऐसे आपको दो तीन दिन करना है, जब आपका रेनी सीजन होता है तभी ये आप आराम से कर सकते हो इस चीज़ को। तो फिर क्या कंक्लूज़न निकलेगा इसमें, आप देखोगे कि जो difference between the two reading, आप दो रीडिंग के बीच में डिफरेंस देखोगे and we can find the amount of rainfall during a day. और हम इस चीज़ से फाइंड पता लगा सकते हैं कि रेनफॉल एक दिन में कितना रेनफॉल हो रहा है और कितना पानी उसमें कलेक्ट हो रहा है। ओके, तो ये आप इजीली कर सकते हो। क्या आपको पता है कि though our earth is called the blue planet, blue planet, okay, हमारे अर्थ को ब्लू प्लैनेट भी बोलते हैं, आपको पता होगा जैसे कि आपने पढ़ा था। ये क्यों बोलते हैं? The ability, sorry, the availability of fresh water is just three percent and the rest example six nine is salting water. हमारा जो प्लैनेट है ये ब्लू प्लैनेट तो है, लेकिन यहाँ पे केवल थ्री परसेंट ही फ्रेश वाटर है जिसको हम यूज़ करते हैं। ओके, और जितने सिक्सटी नाइन परसेंट वाटर है वो सारी वाटर सॉल्टी हैं, वाटर मतलब सॉल्टी वाटर नमकीन वाटर है जिसको हम यूज़ नहीं कर सकते। अगर हम उसको यूज़ करेंगे तो हम बीमार पड़ जाएंगे, तो वो वाटर हमारे यूज़ का नहीं होता है। केवल थ्री परसेंट वाटर ही हम यूज़ कर सकते हैं, इसलिए हमें वाटर को वेस्ट नहीं करना चाहिए, वाटर, वाटर को सेव करना चाहिए, बचाना चाहिए। जितना हो सकता है उतना वाटर का कम यूज़ करना चाहिए, कम वाटर में ही अपने काम को ईज़िली करना चाहिए। ओके, तो आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर था। इस चैप्टर से हमें एक चीज़ और भी सीखने को मिलती है कि हमें वाटर सेव करना चाहिए। So save the water, okay, for our future, okay, और हमारे आने वाले जनरेशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है वाटर। ओके, सो चिल्ड्रन, ये चैप्टर हमारा डन हो गया। I hope आपको ये पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को देखेंगे। तो अगर आपको ये पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको आगे की नोटिफिकेशन आराम से मिल सके।